नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। बेलपत्र का प्रयोग अक्सर शिव पूजा में, महाशिवरात्रि में, शिवरात्रि में और सावन के महीने में किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि बेलपत्र के बिना भगवान शिव की पूजा संपूर्ण नहीं होती है। तो हम आपको बताएंगे कि देवों के देव महादेव शिव की उपासना में बेलपत्र की पूजा का क्या महत्व है, क्यों भगवान शिव को बेलपत्र इतना प्रिय है। तो हमारे साथ बने रहिए, हम आपको बताएंगे कि शिव पूजा में भगवान शिव को बेलपत्र क्यों अर्पित करते हैं, बेलपत्र चढ़ाने के क्या है खास तरीके, बेलपत्र चढ़ाने से क्या फल मिलता है, बेलपत्र तोड़ने के क्या है खास नियम। तो सबसे पहले हम चलते हैं कि भगवान शिव को आखिर बेलपत्र क्यों पसंद है। देखिए, भगवान शिव बेहद ही भोले हैं। भक्तों के जरा से स्नेह पूजा से ही प्रसन्न हो जाते हैं। भक्त अगर शिवलिंग पर या उसके पूजन में सिर्फ बेलपत्र का प्रयोग कर ले तो शिव अति प्रसन्न होकर वरदान देते हैं। ऐसा माना जाता है कि सागर मंथन के समय जब हलाहल नाम का विष निकलने लगा तो भगवान शिव ने विष को अपने अंजुली से लेकर पी लिया और इसे अपने कंठ में धारण कर लिया और देवताओं के बीच हाहाकार मच गया। विष के असर से भगवान शिव का मस्तिष्क गर्म होने लगा। इसके बाद देवताओं ने शिव के मस्तिष्क पर जल चढ़ाना शुरू किया। इसी दौरान भगवान शिव के ऊपर बेलपत्र भी चढ़ाया गया था। इसके बाद से ही भगवान शिव का बेलपत्र से पूजा की जाने लगी है और इसकी परंपरा शुरू हो गई है कि भगवान शिव को बेलपत्र अर्पित किया जाने का। अब हम आपको बताते हैं कि बेलपत्र की क्या है खास बातें। देखिए, बेलपत्र को संस्कृत में बिल्वपत्र भी कहा जाता है। भगवान शिव को बहुत ही प्रिय है। ऐसी मान्यता है कि बेलपत्र और जल से भगवान शंकर का मस्तिष्क शीतल बना रहता है। पूजा में इनका प्रयोग करने से वे बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। इसलिए भगवान शिव की उपासना आराधना में बेलपत्र का बहुत बड़ा महत्व है। बेलपत्र के बिना भगवान शिव की आराधना संपूर्ण नहीं होती है। इस बात को आज आप समझ लीजिए। इसके साथ हम आपको बताते हैं कि बेलपत्र चढ़ाने के क्या है सही तरीके और क्या है इसकी सावधानियां। सबसे पहली बात, खंडित बेलपत्र शिवलिंग पर अर्पित नहीं करना है। बेलपत्र एक एक करके चढ़ाए, एक साथ ढेर सारे बेलपत्र आपको नहीं चढ़ाने हैं। ऐसा नहीं है कि बेलपत्र आपने ले लिया बहुत सारे और एक साथ शिवलिंग पर रख दिया, ऐसा नहीं करना है। बेलपत्र आपको एक एक करके ही चढ़ाना है। तीन पत्ते वाले बेलपत्र शिवलिंग पर अर्पित करें। देखिए, तीन से लेकर ग्यारह बेलपत्र वाले पत्ते होते हैं। तो जो तीन पत्ते वाले बेलपत्र है या चार पत्ते वाले हैं, तो जितने पत्ते वाले बेलपत्र होंगे उतना ही उत्तम माना जाता है। लेकिन आपको आमतौर पर तीन पत्ते वाले बेलपत्र ही मिलेंगे, तो आप निश्चित रूप से कम से कम तीन पत्ते वाले बेलपत्र ही भगवान शिव पर अर्पित करें। इसके साथ साथ बेलपत्र का मुलायम हिस्सा ही शिवलिंग पर अर्पित करें, यानी पत्ते का जो चिकना भाग होता है, शिवलिंग के ऊपर चिकने भाग को ही अर्पित करना है। कम से कम आपको तीन बेलपत्र अर्पित करना है। देखिए, आप चाहे तो एक बेलपत्र भी अर्पित कर सकते हैं, लेकिन आप कोशिश करें कि कम से कम तीन बेलपत्र अर्पित करें। एक बेलपत्र अर्पित करने से तीन जन्म का पाप का नाश होता है। इसके साथ साथ एक ही बेलपत्र को पानी में डुबो डुबो कर आप चढ़ा सकते हैं। अगर आपको मान लीजिए कि एक बेलपत्र है तीन पत्ते वाली, उसको एक से आठ बार चढ़ाना है, तो एक ही बेलपत्र को आप पानी में डुबो डुबो कर उसको बार बार चढ़ा सकते हैं। बेलपत्र में चक्र और वज्र नहीं होना चाहिए। अगर बेलपत्र उपलब्ध ना हो तो बेलपत्र के वृक्ष के दर्शन ही कर लेना चाहिए, इससे भी आपके पाप का नाश हो जाएगा। इसके साथ साथ हम आपको ये बता बताते हैं कि बेलपत्र चढ़ाने के क्या नियम है, क्या इससे फल मिलता है। मैंने आपको बताया कि बेलपत्र चढ़ाने का क्या खास तरीका है, क्या सावधानियां हैं। अब हम आपको ये बताते हैं कि बेलपत्र चढ़ाने से क्या आपको फल मिलता है। तो सबसे पहली बात है, बेलपत्र अगर आप शिवलिंग पर चढ़ाते हैं तो आपकी दरिद्रता दूर होगी और सौभाग्य की प्राप्ति होगी। हर सोमवार को शिवलिंग पर चढ़ाने से बेलपत्र आपको विशेष फल मिलता है। तो अगर आप हर एक सोमवार को शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाते हैं तो आपको विशेष फल की प्राप्ति होगी। बेलपत्र के पौधों को घर के उत्तर पश्चिम दिशा में लगाने से शुभ माना जाता है। यहाँ लगाया गया बेल का वृक्ष घर के लोगों के मान सम्मान में वृद्धि करता है और धन का भी लाभ होता है, ऐसी मान्यता है, ऐसा माना जाता है। देखिए, तीनों लोकों में जितने पुण्य तीर्थ प्रसिद्ध है वे संपूर्ण तीर्थ बेलपत्र के मूल भाग में स्थित है। इसलिए जो श्रद्धालु भगवान शिव को बेलपत्र चढ़ाते हैं वे तन, मन व धन से संपन्न हो जाते हैं। आयु में वृद्धि रहती है, आयु में वृद्धि होती है, शरीर में कोई कष्ट नहीं रहता है, कष्ट दूर हो जाता है और सुख समृद्धि की भी प्राप्ति होती है। अब हम आपको बताते हैं कि बेल पर चढ़ाने के आगे और क्या फल मिलता है। देखिए, ऋषियों के अनुसार बेलपत्र भोले भंडारी को चढ़ाने से एक करोड़ कन्याओं के कन्यादान का फल मिलता है। यदि बेलपत्र पर चंदन या अष्टगंध से ओम, शिव पंचाक्षर मंत्र या शिव का नाम लिखकर चढ़ाया जाता है तो व्यक्ति का जो दुर्लभ कामनाएं होती है वो भी पूर्ण हो जाती है।
तीन जन्मों के पापों का संहार के लिए त्रिनेत्र रूपी भगवान शिव को तीन पत्तियों युक्त बेलपत्र चढ़ाने से जो सतो रजो तमो गुणों का प्रतीक है, आपका तीन जन्म का पाप नाश हो जाएगा। तो अगर आप एक तीन पत्ते वाली बेलपत्र भगवान शिव को चढ़ाते हैं तो आपका जो तीन जन्म का पाप है वो भी नाश हो जाएगा। इसके साथ साथ हम आपको बताते हैं कि बेलपत्र तोड़ने के क्या है खास नियम। देखिए, अमावस्या, संक्रांति के समय और सोमवार को बेलपत्र ना तोड़ें। इन तिथियों से पहले तोड़ा गया बेलपत्र ही चढ़ाना चाहिए। अगर आपको सोमवार को बेलपत्र चढ़ाना है तो आप कोशिश करें कि रविवार को ही बेलपत्र तोड़ ले और उसे रख लें, क्योंकि बेलपत्र बासी नहीं होता है। बेलपत्र कभी भी बासी नहीं होते, ये कभी भी अशुद्ध भी नहीं होते। इन्हें एक बार प्रयोग करने के पश्चात दूसरी बार भी धोकर प्रयोग कर सकते हैं या एक दिन पहले तोड़कर भी दूसरे दिन आप चढ़ा सकते हैं। बेलपत्र तोड़ने से पहले और बाद में वृक्ष को मन ही मन प्रणाम कर लेना चाहिए। इससे जो आपने बेलपत्र तोड़ा है उससे आपको पाप नहीं लगेगी। इसके साथ साथ ऐसा मानते हैं जो कालिका पुराण के अनुसार चढ़े हुए बेलपत्र को सीधे हाथ के अंगूठे एवं तर्जनी अंगूठे के पास की उंगली से पकड़कर तोड़ना चाहिए या उतारना चाहिए। चढ़ाने के लिए सीधे हाथ की अनामिका, रिंग फिंगर एवं अंगूठे का प्रयोग करना चाहिए। तो मैंने आज आपको बताया कि भगवान शिव को बेलपत्र क्यों पसंद है, बेलपत्र की क्या है खास बातें, बेलपत्र चढ़ाने की क्या है सही तरीका, क्या है इसकी सावधानियां, बेलपत्र तोड़ने के क्या नियम हैं, बेलपत्र चढ़ाने से आपको क्या फल मिलता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें तथा ताकि वो महाशिवरात्रि के दिन या सावन में या शिव पूजा में बेलपत्र का सही तरीका अगर चढ़ाने की बात वो समझ सके या जान जाते हैं तो उनके ज़िंदगी में भी बेलपत्र चढ़ाने से जो संपूर्ण फल मिलता है उनको मिलेगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।